दवाइयों का लापरवाही पूर्वक क्रय विक्रय करने को लेकर एक दवा दुकान का लाइसेंस निलंबित। आठ दुकानों को नोटिस जारी। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के औषधि निरीक्षक सिवनी ने बताया कि कलेक्टर सुश्री संस्कृति जैन के निर्देशानुसार तथा मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी सिवनी के मार्गदर्शन में दवाओं के नशे के रूप में दुरुपयोग रोकने, गर्भपात की दवाओं के क्रय विक्रय पर प्रभावी नियंत्रण एवं नियमानुसार औषधियों का क्रय विक्रय सुनिश्चित करने के उद्देश्य से जिले में स्थित दवा दुकानों का लगातार औचक निरीक्षण किया जा रहा है। औषधि निरीक्षक जिला सिवनी के द्वारा मैसर्स गणेश मेडिकोज बारापथ सिवनी में छापामार कार्यवाही कर औचक निरीक्षण किया गया था। निरीक्षण के दौरान दवा दुकान में ड्रग लाइसेंस उचित स्थान पर प्रदर्शित नहीं पाया गया था। दवा दुकान में स्थित फ्रिज बंद पाया गया था एवं बंद फ्रिज में कोल्ड स्टोरेज की दवाएं संधारित पाई गई थी। दवा दुकान में भारी मात्रा में संधारित नारकोटिक श्रेणी की औषधि के क्रय विक्रय बीजक कार्यालय में प्रस्तुत नहीं किए गए थे। एक्सपायरी डेट की दवाएं नियमानुसार संधारित नहीं पाई गई थी। दवा दुकान में कार्यरत योग्य व्यक्ति अनुपस्थित पाया गया था और उनकी अनुपस्थिति में दवा दुकान संचालित पाई गई थी। दवा दुकान में संधारित बिल बुक के बिल नियमानुसार जारी नहीं किए गए थे। गंभीर अनियमितताओं के कारण मैसर्स गणेश मेडिकोज बारापथ सिवनी को कारण बताओ नोटिस जारी कर जवाब तलब किया गया था एवं मैसर्स गणेश मेडिकोज द्वारा प्रस्तुत कारण बताओ नोटिस का जवाब समाधानकारक व संतोषजनक नहीं पाया गया था। संचालक द्वारा नारकोटिक श्रेणी की औषधियों का लापरवाही पूर्वक क्रय विक्रय करने एवं गंभीर अनियमितताओं के साथ नियम विरुद्ध तरीके से दवा दुकान का संचालन करने के चलते औषधि अनुज्ञापन प्राधिकारी द्वारा मैसर्स गणेश मेडिकोज बारापथ सिवनी का ड्रग लाइसेंस तत्काल प्रभाव से निरस्त कर दिया गया है। विगत माह जिला सिवनी में संचालित मेडिकल स्टोर में निरीक्षण के दौरान पाई गई अनियमितताओं के कारण दवा दुकानों Messrs Vinay Medicos, Messrs Pushpa memorial pharmacy, Messrs Yog medical store Bandol, Messrs Gehlot medical store Bandol, Messrs Rising Medipharma, Messrs Sharda medical store Dhanaura, Messrs Jyoti medical store, Messrs Pragati medical store को कारण बताओ नोटिस जारी कर जवाब तलब किए गए हैं। नोटिस का जवाब संतोषजनक न पाए जाने पर नियमानुसार कार्यवाही की जाएगी।